है आप ले लो जहाँ पे बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन है बट उनका इकोनॉमिक ग्रोथ नहीं हुआ, उस स्टेट का इकोनॉमिक ग्रोथ इतना नहीं हुआ जितना गुजरात और महाराष्ट्र का हुआ, क्योंकि मैक्सिमम प्रोडक्शन और वो सब गुजरात में होता था, मैक्सिमम प्रोडक्शन होके एक्सपोर्ट गुजरात में से होता था, मैक्सिमम सर्विस और गुड्स प्रोडक्शन महाराष्ट्र में होते थे, तो वो दोनों हब थे, तो ये सबसे ज़्यादा ग्रो हो रहे थे और दूसरे स्टेट का कोई अता पता नहीं था, कोई अता पता नहीं था। Now what I am trying to tell you, listen carefully. Narendra Modi का जो स्लोगन है, अगर आप उसको एनालिसिस करते हो, ओके, मैं तो बहुत एनालिसिस करता था पहले से ही, तो ये डिमोनिटाइजेशन आने वाला था उससे पहले भी मैंने हिंट दी थी कि ऐसा कुछ होने वाला है, क्योंकि ये पर्सन जो सेट कर रहे हैं पैरामीटर्स, ये कुछ जादू करेंगे। वो क्या बोलते हैं, सबका साथ सबका विकास। If you heard that particular concept, तो जब GST आने वाला था तब ये पैरामीटर्स आया था, सबका साथ सबका विकास। अब क्या हो रहा है, दो तीन स्टेट ग्रो हो रहे हैं एनॉर्मसली और दूसरे ग्रो नहीं हो रहे। अब मैं इसके पीछे का लॉजिक आपको बताता हूँ। अब आप मुझे बताओ कि अगर पॉपुलेशन उत्तर प्रदेश का सबसे ज़्यादा है, अगर पॉपुलेशन उत्तर प्रदेश का सबसे ज़्यादा है तो इट इज़ ऑब्वियस कि कंजम्पशन जो होता है वो उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा होगा। सर कंजम्पशन का क्या मतलब है, मैं आपको बताता हूँ। Parle G is a leading brand of biscuit, okay, Parle G is a leading brand of biscuit, तो उसका मैन्युफैक्चरिंग महाराष्ट्र और गुजरात में होता है, तो इन that case सबसे ज़्यादा बिस्किट बिकने वाला है, लेकिन टैक्सेशन सबसे ज़्यादा ये दो स्टेट में मिलता था पहले, ओके, टू सर्टेन एक्सटेंट। लेकिन आप समझो बिस्किट पूरे INDIA में खाना जाता है, पूरे INDIA में सब लोग खाते हैं बिस्किट। अब उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन है, अज्यूम करो सबसे ज़्यादा बच्चे होंगे तो कंजम्पशन तो उत्तर प्रदेश में ज़्यादा हो रहा है। कंजम्पशन का मतलब समझो, see what I am trying to explain you is the heart of the subject. If you understand this then it is easy for you to understand, otherwise you have to mug up certain things. Consumption is very important aspect of GST. GST is also known as consumption based tax. GST जो है वो कंजम्पशन बेस्ड TAX है dear friend. Sir what is consumption based tax? अब ध्यान से सुनो, अगेन आई एम रिपीटिंग। पहले क्या होता था, बिस्किट का सबसे ज्यादा सेल मान लो उत्तर प्रदेश में होता है, लेकिन पैसे बिस्किट लेने वाला पैसे देगा। उत्तर प्रदेश के लोगों ने बिस्किट लिए, पैसे किसकी जेब में से गए? उत्तर प्रदेश में, लेकिन मिले किसको? गुजरात गवर्नमेंट को। आप समझ रहे हो, यानी जितने बड़े-बड़े बिजनेस थे वो गुजरात महाराष्ट्र में थे, वो आप बेचते हो चीज, पैसे दूसरे स्टेट में से ले रहे हो, लेकिन TAX जो है वो गुजरात और महाराष्ट्र को मैक्सिमम मिल रहा है। तो उसकी वजह से हो क्या रहा था, देश ओवरऑल डेवलप नहीं हो रहा था, ओवरऑल डेवलप नहीं हो रहा था। आप सुनो, गुजरात तो डेवलप हो ही रहा था, क्योंकि नरेंद्र मोदी जब चीफ मिनिस्टर थे उनका इंटेंशन गुजरात डेवलप करने का था। जैसे ही वो पीएम बने तो उनका इंटेंशन अब है कि गुजरात नहीं, अभी गुजरात को उन्होंने साइड ट्रैक कर दिया है, उतना फोकस नहीं देते जितना देना चाहिए। बट से फॉर एग्जाम्पल अभी उनका रिस्पॉन्सिबिलिटी ज़्यादा है, as a for entire nation he needs to think, तो उन्होंने कंजम्पशन बेस्ड TAX लेके आए।
अब सुनो, कंजम्पशन बेस्ड TAX का मतलब क्या है? अगर यूपी के लोग बिस्किट लेते हैं तो कंजम्पशन कहाँ पे हुआ? यूपी में। पैसे किस लोगों ने दिए? यूपी के लोगों ने। तो उसके अंदर जो GST का कंपोनेंट है वो यूपी के लोगों को मिलना चाहिए। यूपी के लोगों का TAX का पेमेंट यूपी के कंजम्पशन बेस्ड TAX के हिसाब से डेवलपमेंट ऑफ यूपी के लिए यूज होना चाहिए, ना कि उसको आप गुजरात में शिफ्ट करो क्योंकि फैक्ट्री गुजरात में थी। तो अब आप ध्यान से सुनो जो मैं बोल रहा हूं वो, उसकी वजह से हो क्या रहा है कि अब क्या होगा, हर स्टेट डेवलप होगा। अब सुनो, लेकिन हर स्टेट डेवलप होगा उसकी वजह से गुजरात और महाराष्ट्र को नुकसान होने वाला है और हो भी गया। GST आने के बाद ना लेस लास्ट थ्री ईयर में एवरेज थर्टी थ्री थाउजेंड करोड़ का गुजरात को लॉस हुआ है बिकॉज ऑफ GST, क्योंकि GST के अंदर कंजम्पशन TAX होने की वजह से जो स्टेट में गुड्स कंज्यूम होंगे, जो स्टेट में गुड्स कंज्यूम होंगे उस स्टेट को उसका TAX मिलना चाहिए। अब प्रॉब्लम क्या है, ये जो GST का हार्ट है ना वो कहीं पे लिखा नहीं है, वो प्रीएम्बल में लिखा है और FINAL में प्लेस ऑफ सप्लाई में लिखा है। लेमन को पता ही नहीं होता, यानी जो सिर्फ INTER तक पढ़ाते हैं उनको तो पता भी नहीं होता कि हार्ट ऑफ सब्जेक्ट क्या है। सर इससे क्या होता है, अब आप समझो, एप्पल कश्मीर के फेमस है तो पैसे उनको मिलेंगे, सॉल जो होगी वो श्रीनगर की फेमस होगी तो पैसे उनको मिलेंगे। Are you getting it not? जहाँ पे आप देखो प्रोडक्शन बेस्ड होता है चीज़, तो उसके अंदर क्या होता था, उसी को मिलता था, दूसरों को नहीं मिलता था। अब क्या होगा, आप पूरे INDIA में कहीं पे भी बेचो, लेकिन जो लोग खरीदेंगे, जो लोग कंज्यूम करेंगे, उसी स्टेट में उसका TAX मिलना चाहिए। कंजम्पशन बेस्ड TAX है, यानी आप देखना 2024 तक है ना, ओवरऑल बहुत सारे स्टेट INDIA में डेवलप हो जाएंगे, काफ़ी सारे स्टेट डेवलप हो जाएंगे। It's not like that only Gujarat and Maharashtra. Sir आपने इतनी सारी स्टोरी क्यों की? क्योंकि ये जो बॉक्स था ना, ये जो बॉक्स था ना, ये लोग कैंसिल क्यों करवा देते थे? क्योंकि उनको पता ही नहीं चलता था ये बॉक्स का मतलब क्या है। ये बॉक्स का मतलब क्या था वो किसी को पता ही नहीं चलता था। ये समझाने के लिए मैंने आपको समझाया कि ये GST जो है वो कंजम्पशन बेस्ड TAX है, कि गुड्स कहाँ पे कंज्यूम हुए, that is important. Now let me explain you. अगर ये आप सी पार्ट देखोगे, ये तीसरा पार्ट, इसमें क्या किया उन लोगों ने, गुजरात में से माइनस कर दिया और सेंट्रल ने ले लिया, ऐसा किया। अभी इसका तो कोई एंट्री ऊपर आया ही नहीं था, यानी काफ़ी सारे सर लोगों ने क्या बोल दिया कि ये गलत बॉक्स है, इसको इग्नोर करो। मैं आपको समझाता हूँ इसका लॉजिक, पूरा लॉजिक समझाता हूँ, ध्यान से देखो। अब ये पूरी साइकिल को एक एक बार बारी बारी देखो। मान लो ये ट्वेंटी थाउजेंड का जो आइटम था, assume is as a fridge, assume करो कि ये फ्रिज है या एसी है, जो भी आपको अज्यूम करना है करो।
पहले क्या हुआ, गुजरात के मैन्युफैक्चरर ने फ्रिज किसको दिया, ए को, एक्स ने ए को दिया। दोनों पार्टी कहाँ की थी, गुजरात की। तो पहले सरकार को क्या लगा, ये गुजरात में सेल हो गया, ऐसा करके उन्होंने गुजरात में पैसे ले लिए, 1800 गुजरात गवर्नमेंट ने, 1800 सेंट्रल गवर्नमेंट ने। लेकिन फिर हुआ क्या कि ए ने सेल कर दिया बी को, तो स्टेट चेंज हो गया। गुजरात से गुड्स कहाँ पे चले गए, राजस्थान। गुजरात से गुड्स कहाँ पे चले गए, राजस्थान। और फिर क्या हुआ, राजस्थान से गुड्स अल्टीमेटली राजस्थान में गए और मान लो कि वो कंज्यूमर है, अज्यूम ही इज कंज्यूमर, उसने फ्रिज घर पे लग दिया, अब वो आगे सेल नहीं करने वाला, अज्यूम करो। तो हुआ क्या, ये गुड्स बने भले गुजरात में थे, लेकिन कंज्यूम कहाँ पे हुए डियर फ्रेंड्स, अल्टीमेटली ये गुड्स किसके वहाँ रहे। आगे की तो चेन है, आगे का तो बिजनेसमैन कॉन्सेप्ट है, purchase sale purchase sale purchase sale. Ultimately किसकी जेब में से पैसे गए, जिसने कंज्यूम किया, कस्टमर ने। Indirect TAX आपको पता है ना, सेट ऑफ होता जाता है, सेट ऑफ हो जाता है। अल्टीमेट थप्पड़ किसको पड़ता है, बिजनेसमैन, सॉरी अल्टीमेट थप्पड़ किसको पड़ता है, कस्टमर को। तो who is bearing the GST, customer. तो उस कस्टमर का जो TAX है वो उस राज्य के लिए यूज होना चाहिए, ऐसा कॉन्सेप्ट है। तो आप देखो अल्टीमेटली ये ट्रांजेक्शन कहाँ पे जाके खत्म हुआ, राजस्थान के अंदर। अगर राजस्थान में ये ट्रांजैक्शन खत्म हुआ तो हमने बीच में ही गुजरात गवर्नमेंट को 1800 रुपये दे दिए थे, वो गलत थे, इसलिए उससे पैसे वापस ले लो, गुजरात गवर्नमेंट को नील करो, और कौन लेगा वापस, सेंट्रल गवर्नमेंट, क्योंकि बीच में सेंट्रल गवर्नमेंट पड़ी है, तो हम उससे पैसे ले लेंगे। तो ये एंट्री जो थी ना, कंजम्पशन बेस्ड TAX के लॉजिक के बिहाइंड पे पड़ी थी कि ये गुड्स अगर गुजरात में कंज्यूम ही नहीं हुए तो किस चीज़ का TAX गुजरात ले रही है, गुजरात को नहीं मिलेंगे, जो स्टेट में ये कंजम्पशन हुआ है उसको TAX मिलना चाहिए। अब ध्यान से देखो, हमने पूरा साइकिल समझा, लेकिन लास्ट में पता चला कि ये गुड्स कंज्यूम कहाँ पे हुए, राजस्थान के अंदर। तो राजस्थान के अंदर ये गुड्स कंज्यूम हुए तो सेंट्रल गवर्नमेंट को 2592 और राजस्थान गवर्नमेंट को 2592 मिलने चाहिए, राजस्थान गवर्नमेंट को 2592 मिलने चाहिए। लेकिन जब हमने पूरा वर्किंग किया तो पता चला कि सर राजस्थान गवर्नमेंट को तो सिर्फ 864 मिले, 1728 तो नहीं मिले। तो हम क्या करेंगे, नहीं, हमें राजस्थान में कंजम्पशन हुआ है तो राजस्थान को 2592 मिलने चाहिए, तो ये जो डिफरेंस है 1728 हम राजस्थान गवर्नमेंट को देंगे। तो अब लास्ट सेकेंड बॉक्स में क्या हुआ कि transfer by centre to Rajasthan, तो राजस्थान को हम उतना देंगे, तो राजस्थान का टोटल TAX इतना दे दिया था, अब सेंटर ट्रांसफर करेगी, लेकिन सेंटर ट्रांसफर करेगी तो सेंटर में से उतने माइनस हो जाएंगे और उतने राजस्थान गवर्नमेंट में प्लस हो जाएंगे, उतने राजस्थान गवर्नमेंट के अंदर प्लस हो जाएंगे, 1728 राजस्थान गवर्नमेंट में प्लस हो गए।
और 1728 सेंट्रल गवर्नमेंट में से माइनस हो गए। और ऑटोमेटिकली आप ध्यान से देखो, ये मैथमेटिकली देखो, इतना सारा एडजस्ट होगा कि आपकी जो लास्ट एंट्री थी ना डियर फ्रेंड्स, आपकी जो लास्ट एंट्री थी ना वो अपने आप सेट हो जाती है। 2592 CGST, 2592 Rajasthan SGST। अगर आप देखोगे ना तो आगे का सब प्लस माइनस प्लस माइनस हो जाएगा और आपकी जो लास्ट एंट्री थी, जो आपका लास्ट सेल था जिसमें CGST 2592, SGST 2592 Rajasthan को है, तो पूरा एनालिसिस करके राजस्थान गवर्नमेंट को 2592 मिल जाएंगे, सेंट्रल गवर्नमेंट को 2592 मिल जाएगा और गुजरात गवर्नमेंट को कुछ भी नहीं मिलेगा क्योंकि गुजरात गवर्नमेंट ने ये गुजरात में सेल नहीं किया है। तो ये जो दो माइनस प्लस का जो एडजस्टमेंट था ना डियर फ्रेंड, वो GST का हार्ट है कि GST का जो मेन इंटेंशन है वो देश को एक करना, देश को आगे बढ़ाना, देश को फिनेंशियली ग्रो करना और हर स्टेट जो कैपेबल नहीं है उसे भी अपने पैर पे खड़ा करना। That is the logic behind what GST was. भले ऑब्वियस है उसमें भी लोगों ने मना ही किया था कि INDIA GST के लिए रेडी नहीं है, GST आता नहीं है इन लोगों को, पागल लोग हैं। सुनो, कोई भी ये सब कैलकुलेशन होते हैं ना, ये प्राइम मिनिस्टर को नहीं आते। To be very honest finance minister को भी नहीं आते। आप ऐसा मानते हो कि फाइनेंस मिनिस्टर नरेंद्र मोदी को ये सब चीज़ समझ में आती है तो नहीं समझ में आएगी, बट उनका इंटेंशन क्लियर होता है कि हमें ऐसा कुछ करना है। बाकी उनके पास Chartered Accountant, इकोनॉमिस्ट, उनकी स्मार्ट टीम ही होती है जिनको ये सब चीज़ समझ में आती है, नॉर्मल लोगों को नहीं समझ में आती। Are you getting it और नॉट? ओके, ये नॉर्मल लोगों को समझ में ही नहीं आता। ये इंटेंशन आप देखो, intention is always good, although this calculation is very tough. आप ये कैलकुलेशन देखोगे तो आपको लगेगा ये सब क्या हो रहा है, ये क्यों हो रहा है, ऐसा पढ़ के करना क्या है हमें। But you have to understand at the end कि हर स्टेट को अगर ग्रो करना है then you have to work in that manner. See, अगर आपको मैं ऐसा बोलूँ ना कि आप आपके परिवार को या आपके गांव को आगे लाके दिखाओ, मैं ऐसा बोलता हूँ आप आपकी सोसाइटी को आगे लाके दिखाओ, आपकी आ-, खाली सोसाइटी। मैं जब अहमदाबाद में रहता था ना, तो अहमदाबाद में हमारी सोसाइटी थी ना, it was one of the best society in entire Ahmedabad. Even Amit Shah used to come at our society. इतनी बेस्ट सोसाइटी। यानी अगर आपको कोई चीज़ करनी है तो इट इज़ वेरी डिफिकल्ट। आपके परिवार में भी देखोगे ना तो आपके अंकल, मासा, एक दो ऐसे आइटम लोग हो गए जिनको सुधारना बहुत डिफिकल्ट है। मैं ऐसा बोलूँ ना आपके गांव को आके लेके आओ तो आपके गांव में भी 10 लोग ऐसे होंगे जिनको आप कुछ भी अच्छा बोलोगे ना वो एंटी ही सोचने वाले हैं, उनका दिमाग ही नेगेटिव है कि तुम्हें समझ में ही कहाँ आता है। यानी आप ऐसा सोच लो, अगर मैं आपको सोसाइटी आगे लाने के लिए बोल रहा हूँ, आपका घर परिवार को आगे लाने के लिए बोल रहा हूँ कि उसमें कोई भी गरीब ना रहे, किसी को कोई प्रॉब्लम ना रहे, तो वो कितना डिफिकल्ट टास्क है। और अगर वो इतना डिफिकल्ट टास्क है तो आप सोचो पूरे INDIA को एक साथ लेके आना कितना डिफिकल्ट टास्क है। Okay, but still see when you are trying it's a good thing. Okay, if you are trying it's a good thing. Try ही नहीं करोगे तो कैसे चलेगा।
Okay, तो ये एडजस्टमेंट है। Okay, this is an adjustment what central government and state government will do, otherwise it is not difficult, otherwise it is layman only. अभी आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट क्या है? सबसे इंपॉर्टेंट है आपको ये फ्लो याद रखने का कि आईजीएसटी आईजीएसटी के सामने सेट होगा, फिर बैलेंस बचा तो सीजीएसटी के सामने, फिर बैलेंस बचा तो एसजीएसटी के सामने। सीजीएसटी पहले सीजीएसटी के सामने सेट होगा, फिर बैलेंस बचा तो आईजीएसटी के सामने, एसजीएसटी पहले एसजीएसटी के सामने सेट होगा और फिर बैलेंस बचा तो आईजीएसटी के सामने। Is it okay? So now this entire concept is completed. अब मैं आपके क्वेश्चन आंसर लूंगा, जिसको क्वेश्चन आंसर पूछने हैं वो, और स्क्रीन मैं बड़ी कर रहा हूँ। So if you want to take screenshot और something like that, you can take that screenshot. Screenshot दो पार्ट में लो तो ज़्यादा अच्छा, जैसे ये this is first part X A and B, फिर दूसरे पार्ट में लेना, so it will be better. And meanwhile now I am going to cover up your doubts. आपके जिसके भी जो डाउट्स है उसको मैं कवर कर रहा हूँ। Okay, so those who have doubts, I am taking up doubts and rest can take a break. Okay, किसी को लीव होना है तो भी आप लीव हो सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं। बट डाउट्स कई बार इंटरेस्टिंग होते हैं डियर स्टूडेंट्स, ऐसा नहीं होता क्योंकि आपके दिमाग में क्या क्वेश्चन आता है वो मुझे कैसे पता चलेगा हर बार। Okay, so let us me take a doubt. अक्षर का क्वेश्चन है, so if goods are sir produced in Gujarat but consumed in Rajasthan, then initial businessman will pay tax on their state and lastly Gujarat government will pay to central and central to Rajasthan. Correct Akshat, ऐसा ही फ्लो होगा। युवराज सर 1800 माइनस 172872 प्रॉफिट टू सेंट्रल, कहाँ है प्रॉफिट, कहाँ है बेटा? ऐसा तो कोई डेटा था नहीं 1800 एंड एक्सेट्रा, ये तो डेटा एग्जैक्ट मैच हो जाएगा, प्रॉफिट तो कहीं पे आया ही नहीं। Where you found out profit? There is no profit anywhere. Simran का क्वेश्चन है, but sir IGST is also paid to central government but it can be set off against SGST. Yes, हाँ सेट ऑफ, क्योंकि आईजीएसटी क्या है मैकेनिज्म, अगर आप सेट ऑफ का नहीं रखोगे ना, सी आईजीएसटी का जन्म क्यों हुआ आप ध्यान से देखो। एसजीएसटी क्या है, 29 स्टेट के लिए 29 एसजीएसटी है डियर फ्रेंड्स। ओके सॉरी, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो, सेकेंड पार्ट, ये पहले ए टू बी का हो गया ना, this is second part, you can take screenshot. I was answering to Simran कि सिमरन आईजीएसटी एक मैकेनिज्म है उनको सेट ऑफ देना, इसलिए यानी सरकार ने क्या बोला, मैं बीच में खड़ा रहता हूं। देखो अगर आपके स्टेट में ही ट्रांजैक्शन होता है गुजरात और गुजरात में तो, तो कंफ्यूजन ही कहाँ है, लेकिन गुजरात से राजस्थान गया, राजस्थान से केरला गया, तो दोनों स्टेट झगड़ेगी कि ये पैसे किसको मिलेंगे, तो ये झगड़ा ना हो उसकी वजह से आईजीएसटी बीच में आ जाता है कि इस प्रॉब्लम को मैं सॉल्व करूंगा, आप लोग बीच में मत आओ। So that is logic behind IGST, no other logic. Okay, प्रांशु का क्वेश्चन है सर बट जीएसटीआर का चलन पे करते हैं तो अमाउंट इक्वल रहता है? नहीं, ऐसा जरूरी नहीं बेटा, आपका लोकल सेल होगा इसीलिए। लोकल सेल यानी आप समझे, आप लोकल सी और एस में बेच रहे हो और सी और एस में खरीद रहे हो, इसीलिए सेम रहता है, वरना कभी भी सेम नहीं रहता, कभी भी सेम नहीं रहता। मैं आपको बताता हूँ, से फॉर एग्जाम्पल अगर आप श्रीनगर और कश्मीर से शॉल परचेस करते हो, ये, अ, स्वेटर्स परचेस करते हो, तो जब आप परचेस करोगे तो आईजीएसटी लगेगा, और आप बेच रहे हो सिर्फ बड़ौदा में, शॉप है आपकी, तो इन दैट केस क्या होगा, आपका सेल क्या होगा सी और एस, और आपका परचेस क्या होगा आई, तो वो कभी भी सेम नहीं होगा। आप रख सकते हो सेम, आपकी मर्जी, बाकी ज़रूरी नहीं। Maitri sir if it was production based then how will it be distributed? Production base था ना बेटा, तो जहाँ पे फैक्ट्री लगती थी ना, एक्साइज कैसा था, आपकी फैक्ट्री गे-, फैक्ट्री गेट से गुड्स निकलते थे तब आप TAX पे करते थे, यानी जहाँ जहाँ फैक्ट्री होती है वहाँ से गुड्स आप वहाँ पे ही TAX भर देते थे पहले, तो स्टेट TAX बहुत मिलता था, ऑक्ट्रॉय TAX बहुत मिलता था। हितेश का जेन्युइन क्वेश्चन है कि सर प्रोडक्शन गुजरात में हुआ तो गुजरात को TAX मिलना चाहिए ना? मिलना चाहिए बट बेटा नहीं मिलेगा GST के अंदर, उसको दूसरे सब बेनिफिट मिलते हैं। गवर्नमेंट क्या बोलती है कि आप इंडस्ट्री डालोगे तो इंडस्ट्रियल बेनिफिट देंगे, सब्सिडी देंगे, आप एम्प्लॉयमेंट देंगे तो हम आपको ये बेनिफिट देंगे, सस्ते में ज़मीन देंगे, ऐसा सब बेनिफिट मिलता है, लेकिन GST का नहीं मिलता। Sir last amount is paid to GST amount and amount is distributed between centre and respective state is correct sir? Correct, correct है वो। Krishna sir whenever IGST is collected it will be distributed to both state और कंजम्पशन स्टेट? कंजम्पशन नहीं, बोथ स्टेट नहीं डियर फ्रेंड्स, एक कंजम्पशन स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट, यानी ये जो लास्ट ट्रांजेक्शन था राजस्थान में तो आधा राजस्थान को और आधा सेंट्रल गवर्नमेंट को। मुद्रास क्वेश्चन इज सर अगर गुजरात का टूरिस्ट है जो राजस्थान घूमने आया है एंड वो राजस्थान में परचेस करता है कंज्यूमर बन के तो क्या होगा? देखो मुद्रा का क्वेश्चन बहुत जेन्युइन क्वेश्चन है जो FINAL में आता है। अगर आप गुजरात से राजस्थान गए और राजस्थान में आपने परचेस सेल किया ना, तो हम ऐसा अज्यूम करते हैं कि वो ट्रांजैक्शन राजस्थान में ख़त्म हो गया, और वो राजस्थान में ख़त्म हो गया तो उस पर सी और एस लगता है, आईजीएसटी नहीं लगता। क्योंकि देखो आप कोई जगह पे गए, ताजमहल घूमने गए और अगर आपने वहाँ से ताजमहल खरीदा, यानी छोटा वाला, बड़ा वाला नहीं, वो ताजमहल आपने सौ रुपये में खरीदा, वो आप को सेल कर देगा, वो आपको पूछेगा ही नहीं आप गुजरात से हो, तो वो क्या हो गया, बी टू सी सेल हुआ। बी टू सी यानी बिजनेस टू कस्टमर, यानी कस्टमर वहाँ पे लोकल है ऐसा अज्यूम करके हम सी और एस भर देंगे। देखो सरकार को तो देखो दोनों सिचुएशन में एटीन परसेंट ही मिलने वाला है, सी या एस हो या आई हो, तो वो लोग लोकल सेल मान लेते हैं। Okay, in that scenario it is considered as local sale. आप घूमने गए और वहां से कुछ खरीदा है तो।
Okay dear student, anything else? चलो आपका फ़ोन ठंडा होने दो थोड़ा, आपका दूसरा सेशन भी होगा। ओके चलो take care, bye. Next lecture में डाउट्स पूछ लेना, और ये वीडियो यूट्यूब पे ही है, कभी भी आपको देखना हो तो देख सकते हो। थोड़ा सा और है तो आप दो बार देखोगे तो भी।